कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो चलिए, जो हमारी स्टैटिक जीके की जो है रिवीजन क्लास चल रही है डियर फ्रेंड्स, तो जो कि ROJGAR WITH ANKIT की सामान्य ज्ञान की जो बुक आई हुई है उसका कंप्लीट रिवीजन हम आपको जो है करा रहे हैं। तो अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास आपके लिए रहने वाली है। आने वाले जो भी एग्जाम आपकी, जैसे कि आपका एमटीएस हो गया, सीएचएसएल हो गया, सीजीएल हो गया, उस एग्जाम से पहले आपका जो भी एग्जाम आपका आने वाला है उससे पहले हम आपको ये बुक का रिवीजन कंप्लीट करा देंगे। तो डियर फ्रेंड, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, पास के बेल आइकन को जरूर दबाएंगे। तो चलिए आज की क्लास में क्या हम जो है महत्वपूर्ण पुस्तकें हम देख रहे थे, जिसकी पहली क्लास हो चुकी है। अगर पिछली क्लास आपने नहीं देखी स्टैटिक जीके की तो आप जो है पिछली क्लास प्ले लिस्ट में जाकर देख लेंगे। तो चलिए शुरू करेंगे आज की क्लास। यहाँ पर इक्यावन नंबर क्वेश्चन, इमेजिनरी होमलैंड्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी 2020 में इस क्वेश्चन को पूछा गया था डियर फ्रेंड्स। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? क्या खुशवंत सिंह होगा, अरविंद अडिगा होगा, सलमान रश्दी होगा या रस्किन बॉन्ड होगा? तो इसका आंसर जो होगा डियर फ्रेंड, जो इमेजिनरी होमलैंड नामक पुस्तक है वो सलमान रश्दी के द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 52 नंबर क्वेश्चन की हम बात करेंगे, the substance and the shadow, the substance and the shadow, shadow जो बुक है आपकी किसकी आत्मकथा है? सीएचएसएल 2021 का जो हुआ था उसमें क्वेश्चन पूछा गया था, क्या दिलीप कुमार की है, किशोर कुमार की है, राजेश खन्ना की है, राज कपूर की है? तो 52 का जो आंसर होगा डिफरेंस क्या हो जाएगा यहाँ पर, जो आपकी the substance and the shadow जो बुक है आपकी वो किशोर कुमार की है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ यहाँ पर बात करेंगे डिफरेंस जो है किशोर कुमार की नहीं होगी यहाँ पर, ये जो है आपका बुक में रॉन्ग आंसर दिया है, तो इसका आंसर जो होगा दिलीप कुमार होगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर ए होगा आपका, तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन का पर, यहाँ पर तो यहाँ पर तिरपन नंबर की बात करेंगे हम, जो है पॉस्कल पुस्तक के लेखक कौन है? तो यहाँ पर आपका एसएससी सीएचएसएल 2021 में पूछा था, क्या मनीष मल्होत्रा है, बेंडेल रॉड्रिक्स है, रोहित बल है या सब्यसाची मुखर्जी हैं? तो तिरपन नंबर का जो आंसर डिफरेंस क्या है, बेंडेल रॉड्रिक्स के द्वारा जो है आपका पोस्कम, जो आपका पोस्कम पुस्तक है उस जो है लिखी गई है इनके द्वारा। इसी के साथ हम बढ़ेंगे चौवन नंबर क्वेश्चन पर, जिसमें India 71 year test the journey to triumph in Australia, यानी India 71 year test the journey to triumph in Australia नामक पुस्तक किसने लिखी है? सीएचएसएल 2021 में पूछी गई थी। पीटर हैट, राहुल भट्टाचार्य, आर कौशिक या सचिन तेंदुलकर। तो 54 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड, इस जो पुस्तक है आपकी कौन सी, India 71 year test the journey to triumph in Australia जो लिखी है आपकी आर कौशिक के द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 55 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा Brahmasutra the philosophy of spiritual life नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सीएचएसएल 2021 में पूछे हुए क्वेश्चन है। सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सरोजनी नायडू, राजेंद्र प्रसाद या इंदिरा गांधी। तो यहाँ पर राइट आंसर जो होगा आपका, जो पुस्तक है आपकी कौन सी, the philosophy of spiritual life, तो राधा सर्वपल्ली राधा कृष्ण के द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 56 नंबर पर आते हैं, बर्न्ट शुगर नामक उपन्यास के लेखक कौन है? S S C C H S L 2021 में पूछे हुए क्वेश्चन है। अवनी दोषी, किरण देसाई, विकाल बहल, वो सॉरी विकास बहल या सलमान रश्दी। तो बर्न्ट शुगर जो पुस्तक लिखी है डिफरेंस किसके द्वारा जो उपन्यास लिखा गया है वो अवनी दोषी के द्वारा उपन्यास लिखा हुआ गया है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, ए बिल्कुल सही हो जाएगा। सत्तावन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, प्रसिद्ध क्रिकेटर सुनील गावस्कर निम्न में से किस पुस्तक के लेखक हैं? एसएससी ने 2021 में से पूछा है, रन्स इन रन्स या फिर आपका playing it my way, captain cool या democracy 11 the Indian cricket story. तो 57 का जो आंसर होगा आपका क्या होने वाला है, रन्स इन रइंस रूइंस, यानी रन्स इन रूइंस जो आपकी पुस्तक है वो सुनील गावस्कर के द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अट्ठावन नंबर की बात करेंगे, निम्न में से किसमें the Awasthis of Aam Nagari, the Awasthis of Aam Nagari नामक उपन्यास लिखा है? तो S S C C H S L 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देवाशीष पाणिग्रही, सरबजीत सिंह, चेतन भगत या शोभा शर्मा। तो 58 नंबर का जो आंसर होगा देश में the Awasthis of जो है आपकी कौन सी आम नगरी जो है वो शोभा शर्मा के द्वारा उपन्यास लिखा है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। 59 नंबर पर आते हैं, किसकी आत्मकथा का शीर्षक सनी डेज है? S S C M T S 2021 में इस क्वेश्चन को जो है पूछा गया था, क्या सचिन तेंदुलकर की, सौरभ गांगुली की, अनिल कुंबले की या सुनील गावस्कर की। तो 59 का जो आंसर होगा डिफरेंस जो सनी डेज जो जिनकी आत्मकथा का शीर्षक है वो आत्मकथा है सुनील गावस्कर की। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 60 नंबर क्वेश्चन पर पहुंचे गए dear friend, Jinnah his successes failures failures and role in history नामक पुस्तक किसने लिखी है? सी एच एस एल 2021 में पूछा गया था कि Jinnah his successes failures and role in history ये किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक? इशरत हुसैन, खुशवंत सिंह, इश्तियाक अहमद या इंतजार हुसैन। तो 60 नंबर का जो आंसर डिफरेंस क्या हो जाएगा, जो इश्तियाक अहमद है, अहमद है इनके द्वारा जो पुस्तक लिखी हुई है उसका नाम है Jinnah his successes failures and role in history. तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 61 की हम बात करेंगे, कवयित्री और लेखिका अमृता प्रीतम निम्नलिखित में से किस साहित्यिक पत्रिका से जुड़ी थी? इसे सी एच एस एल 2021 में पूछा गया था। नागमणि की, शब्द की आवाज़ की, आपको प्रीतलारी की। तो इकसठ नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड, जो अमृता प्रीतम है वो किससे जुड़ी हुई है? तो नागमणि से जुड़ी हुई है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा आपका।
बासठ नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, जिसमें आपसे बात की जाती है यहाँ पर, निम्न में से कौन एमनेस्टी पुस्तक का लेखक है? S S C C H S L दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया है, चेतन भगत, विक्रम सेठ, अमीश त्रिपाठी, अरविंद अडिगा। तो 62 का जो आंसर का डिफरेंट, जो एमनेस्टी पुस्तक लेखक है वो है अरविंद अडिगा। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तिरसठ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, निम्न में से कौन forty years with Abdul Kalam untold stories, English में देखते हैं, forty years with Abdul Kalam untold story नामक पुस्तक के लेखक कौन है, जो सी एच एस एल दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया था। तो यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं डिफरेंस, यहाँ पर हम शिवथानु पिल्लई हैं या बाई एस राजन हैं या चेतन भगत हैं या सरबजीत सिंह हैं। तो तिरसठ नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंट कौन है, शिवथानु पिल्लई है इस पुस्तक के लेखक। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 64 नंबर पर आते हैं, बाइज एंड अदरवाइज पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है, जिसे सी एच एस एल दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया था। अरुंधति रॉय, अमीश त्रिपाठी, चेतन भगत या सुधा मूर्ति। तो 64 का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, जो बाइज एंड अदरवाइज है वो किसके द्वारा लिखी हुई पुस्तक है, सुधा मूर्ति के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। तो डी ऑप्शन 64 का बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ 65 नंबर पर आते हैं डियर फ्रेंड्स, और 65 नंबर क्वेश्चन पर पहुंचने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि क्लास, क्लास जो है आपको अच्छी लग रही हो, क्लास अगर आपको अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर करेंगे और शेयर ज़रूर करेंगे, और आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। आप हमारे लिए ऐसी तरीके से सपोर्ट बनाए रखिए, बाकी कि हम आपके लिए रिवीजन जो है डेली रूटीन के हिसाब से चलते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, यहाँ पर देखते हैं 65 नंबर क्वेश्चन, हिट रिफ्रेश नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सी एच एस एल 2021 में पूछा गया था। क्या सत्य नडेला है, काजी नजरुल इस्लाम है, जगमोहन भवन है या सूर्य राय है? तो 65 नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस कौन हो जाएंगे हिट रिफ्रेश के, सत्य नडेला। तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएंगे, जो हिट रिफ्रेश पुस्तक है उसे सत्य नडेला ने लिखा है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 66 की हम बात करेंगे, अ फाइन बैलेंस नामक पुस्तक के लेखक कौन है? S S C C H S L 2021 में पूछे क्वेश्चन है, अरविंद अडिगा है क्या, और रोहिंटन मिस्त्री, शशि थरूर या अमिताभ घोष। तो छियासठ नंबर का जो आंसर आपको क्या है, रोहिंटन मिस्त्री के द्वारा जो पुस्तक है अ फाइन बैलेंस नामक पुस्तक जो है लिखी गई है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। सड़सठ नंबर पर पहुंच चुके हैं, माई मास्टर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? S S C C H S L 2021 में पूछा गया था, राजा राम मोहन राय, रविंद्रनाथ टैगोर, स्वामी विवेकानंद या श्री अरविंद। तो सड़सठ नंबर का जो आंसर है डियर फ्रेंड्स कौन है माई मास्टर के, तो विवेकानंद जो है इसके लेखक हैं, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 68 पर आते हैं यहाँ पर हम, निम्न में से कौन cross connection the big circus adventure पुस्तक के लेखक हैं? S S C C H S L 2021 में पूछा गया है, आदित्य चोपड़ा, राजकुमार राव, हरबम या हरमन बावेजा या जुगल हंसराज। तो 68 का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, जो cross connection the big circus adventure पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? जुगल हंसराज। तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसी के साथ 69 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं हम। The adventures of Huckleberry Finn, the adventures of Huckleberry Finn किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है? S S C M T S 2021 में पूछा गया था। रूडयार्ड किपलिंग के द्वारा, रस्किन बॉन्ड के द्वारा, लुइस कैरल के द्वारा या मार्क ट्वेन के द्वारा। तो 69 नंबर का जो आंसर होगा, जो पुस्तक का नाम है the adventures of Huckleberry Finn, उसको लिखा है डिफरेंट किसने? मार्क ट्वेन ने। तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर 70 नंबर क्वेश्चन पर, जिसमें बात की है Kundalini the mother of the universe पुस्तक किसने लिखी है, जिसमें ललिता आपका सहस, सहर्ष नाम का अंग्रेजी अनुवाद शामिल है। S S C M, M T S 2021 में पूछा गया है आपका। डॉक्टर एस राधाकृष्ण है या आपका रविंद्रनाथ टैगोर हैं, ऋषि सिंह घेरवाल हैं या विक्रम सेठ हैं। तो 70 नंबर का जो आंसर है डिफरेंस, जो Kundalini the mother of the universe पुस्तक है वो ऋषि सिंह घेरवाल के द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 71 नंबर की बात करेंगे, कंठपुरा शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? क्या कमला दास हैं, राजा राव हैं, या आपका दो ऑप्शन है नीरज सी चौधरी हैं या श्रीकांत महापात्रा हैं। तो यहाँ पर 71 नंबर का जो आंसर है डिफरेंट, जो कंठपुरा हमारी शीर्षक पुस्तक है उसको किसने लिखा है? तो यहाँ राइट आंसर की जब बात करेंगे तो राजा राव के द्वारा लिखा गया है और एसएससी ने इसे 2021 में पूछा था। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ 72 नंबर क्वेश्चन पर हम पहुँच चुके हैं डियर फ्रेंड्स। यहाँ पर 72 नंबर क्वेश्चन पर देखते हैं, एमनेस्टी नामक पुस्तक के लेखक निम्न में से कौन है? एसएससी एमटीएस 2021 में पूछा गया था। विक्रम सेठ, शशि थरूर, अमीश त्रिपाठी या अरविंद अडिगा। तो 72 नंबर का आंसर क्या होगा? एमनेस्टी जो नामक पुस्तक है वो किसके द्वारा? अरविंद अडिगा के द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 73 पर आते हैं, गीतांजलि पुस्तक के लेखक कौन है? इसे एमटीएस 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देवकी नंदन खत्री, गंगादास, रविंद्रनाथ टैगोर या हरिवंश राय बच्चन। तो 73 का जो आंसर होगा डिफरेंस क्या हो जाएगा? जो गीतांजलि पुस्तक है वो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। 74 की हम बात करेंगे, वेटिंग फॉर द महात्मा शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी एमटीएस 2021 में पूछा गया है। गोपीनाथ बारदोलोई है या फिर आपका श्रीलाल गुप्ता शुक्ल है, आर के नारायण है, अनीता देसाई है। तो 74 का जो आंसर होगा डिफरेंस कौन है? जो वेटिंग फॉर दी महात्मा पुस्तक लिखी है वो लिखी है किसने? आर के नारायण ने। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा।
सेवेंटी फोर पर आते हैं, तीन एकांकी नाटक three act play post office के लेखक कौन थे? तो यहाँ पर S S C M T S दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया था, विष्णु शर्मा थे, रविंद्रनाथ टैगोर थे, एम के गांधी थे या कर्ण सिंह थे। तो सेवेंटी फाइव नंबर की जो हम बात करेंगे डिफरेंट तो कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर थे। किसके? Three act play post office के लेखक। तो यहाँ पर सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन पर आ चुके हैं। हिंदी काव्य पुस्तक के छीलते हुए अपने को के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? एस एस सी दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया है। नंद किशोर आचार्य, गुलजार, जावेद अख्तर या राहत इंदौरी। तो सेवेंटी सिक्स का जो आंसर होगा डिफरेंस कौन है? नंद किशोर आचार्य जो हैं छीलते हुए अपने को लेखक हैं आपके किसके? छीलते हुए अपने को जो पुस्तक है उनके लेखक हैं नंद किशोर आचार्य। तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी सेवन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा लाला लाजपत राय के लेखनों में से एक नहीं है? S S C M T S दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया था Arya Samaj, the story of my deportation, unhappy India या इंडिया विंस फ्रीडम। तो सेवेंटी सेवन नंबर की जब हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो लाला लाजपत राय के द्वारा कौन सी जो है आपको लिखी गई है पुस्तक, क्या नाम है उसका? तो आंसर नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी ऑप्शन यहाँ पर दिखा रहे हैं। डिफरेंस क्या आपको इस क्वेश्चन आंसर में डाउट लगता है? बुक के हिसाब से मैं आंसर आपको बता देता हूँ कि इसमें इंडिया विंस फ्रीडम जो है लाला लाजपत राय के लेखों में से एक नहीं है। तो ठीक आंसर डिफरेंस यहाँ पर मैंने सोचा कि यहाँ पर लेखनों में से बतानी है, लेकिन नहीं, यहाँ पर नहीं देखा था मैंने, तो राइट आंसर सही होगा। तो यहाँ पर Arya Samaj, the story of my deportation, unhappy India तीनों किन की है? लाला लाजपत राय की हैं। और जो चौथी आपकी इंडिया विंस फ्रीडम जो लाला लाजपत राय के लेखनों में से एक नहीं है, तो डी ऑप्शन सही होगा। इसी के साथ आते हैं हम सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से किसने डॉलर बहू नामक पुस्तक लिखी है? S S C M T S दो हज़ार इक्कीस। झुम्पा लाहिड़ी, तस्लीमा नसरीन, अरुंधति रॉय या सुधा मूर्ति। तो सेवेंटी एट नंबर की जो हम बात करेंगे डिफरेंट, तो राइट आंसर क्या होगा? जो आपकी डॉलर बहू है वो सुधा मूर्ति के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है, तो ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। सेवेंटी नाइन पर आते हैं, किरण देसाई ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी है? एस एस सी ने इसे दो हज़ार इक्कीस में पूछा था। तो यहाँ हम बात करेंगे dear friends, the interpreter of melodies, the inheritance of loss, the god of small things या the glass palace. तो सेवेंटी नाइन नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, कौन सी पुस्तक लिखी गई है, तो आप बताएंगे the inheritance of loss. तो बी ऑप्शन यहाँ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एट्टी नंबर पर आते हैं और एट्टी नंबर आने से पहले फिर से आपसे एक बार फिर से हम्बल रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करेंगे। डियर फ्रेंड्स, आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है और अंदर से फीलिंग आती है डियर फ्रेंड्स, आपके लिए हम बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करें। तो डियर फ्रेंड्स, वीडियो को जरूर लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट दिखाइए। तो चलिए अस्सी नंबर क्वेश्चन की हम बात करते हैं। A woman is no man, a woman is no man नामक पुस्तक है निम्नलिखित में से किसने लिखी है? एसएससी एमटीएस 2021 में पूछा गया था। क्या मार्गरेट एटवुड या जोखा अलहार्थी, या पर अगला ऑप्शन है एंड्रू सीन गिरीर, या फिर एताप रम। तो यहाँ पर 80 नंबर का जो आंसर का डिफरेंस क्या हो जाएगा, जो एताप रम है इनके द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है, a woman is no man. तो राइट आंसर यहाँ पर डिफरेंस कौन सा हो जाएगा, डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 81 नंबर पर आते हैं डिफरेंस, जिसमें बात की गई है आपसे working with the comrades, working with the comrades नामक पुस्तक के लेखक कौन है और एसएससी कहाँ पर आपका जो है जीडी समझेंगे इसको, जीडी 2021 में या सीजीएल में पूछा हुआ क्वेश्चन है। सीताराम येचुरी, पुपुल जयकर, अरुंधति रॉय, प्रकाश करात। तो 81 का जो आंसर होगा डिफरेंस क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो जो वर्किंग विद the comrades है वो अरुंधति रॉय की पुस्तक है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 82 नंबर पर आते हैं हम, द एंड ऑफ इमेजिनेशन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी ने 2021 में से पूछा था। झुम्पा लाहिड़ी, सुधा मूर्ति, अरुंधति रॉय या किरण देसाई। तो 82 नंबर की बात करेंगे डिफरेंट, जो द एंड ऑफ इमेजिनेशन पुस्तक है वो अरुंधति रॉय की है। किन की है? अरुंधति रॉय की। तो ए ऑप्शन यहाँ, सी ऑप्शन यहाँ पर, सॉरी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट यहाँ पर होगा। इसी के साथ 83 पर आते हैं हम, बीइंग गांधी शीर्षक जो पुस्तक है किसने, किसने लिखी है यहाँ पर, एसएससी ने इसे 2021 में पूछा था। निरुपमा यादव, पारो आनंद, बीवी पट्टाभिराम या आशीष। तो 83 की जब बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो आपकी जो बीइंग गांधी है वो पारो आनंद के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 84 नंबर पर आते हैं हम यहाँ पर, इमेजिनरी होमलैंड्स, इमेजिनरी होमलैंड्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी ने 2021 में से पूछा है। क्या खुशवंत सिंह है, अरविंद अडिगा है, सलमान रश्दी है या रस्किन बॉन्ड है? तो 84 का जो आंसर है डिफरेंस, जो इमेजिनरी होमलैंड्स है वो किसके द्वारा लिखी गई है? सलमान रश्दी के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। 85 की बात करेंगे, the tales of Beedle the Bard, the tales of Beedle the Bard नामक जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखी गई है? एसएससी एमटीएस 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। J K Rowling, Lewis Carroll, रो, आ, रोल्ड डाहल या ई बी आपका वाइट। तो यहाँ पर 85 का जो आंसर का डिफरेंस क्या हो जाएगा, जो पुस्तक है the tales of Beedle the Bard वो जे के रोलिंग के द्वारा लिखी गई है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 86 पर आ चुके हैं डिफरेंस यहाँ पर, जिसमें बात आपसे की गई है 86 में, 86 में आपसे बात की गई है कटु सत्यता को दर्शाने वाला सामाजिक नाटक मृच्छकटिकम मिट्टी की छोटी गाड़ी किसने लिखा है? एसएससी 2020 में पूछा गया था, माघ ने, रैदास ने, शूद्रक ने, कालिदास ने। तो 86 का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, किसके द्वारा मृच्छकटिकम जो है मिट्टी की छोटी गाड़ी लिखी है? तो आप बताएंगे शूद्रक के द्वारा इसे लिखा गया है। 87 पर आते हैं हम यहाँ पर, हजार चौरासी की माँ पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी ने 2020 में इसे पूछा था। सुगाता कुमारी, माँ श्वेता देवो, रीता कोठारी या कृष्णा सोबती। तो 87 का जब बात करेंगे डियर फ्रेंड, जो हजार चौरासी की माँ है वो महाश्वेता देवी के द्वारा लिखी गई है। तो बी ऑप्शन यहाँ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ हम 88 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। ड्रीम्स फ्रॉम my father पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी 2020 में पूछा गया था। Olivia, Barack Obama, Charles Darwin, Naveen Chawla. तो यहाँ पर 88 की जब हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स तो क्या हो जाएगा, जो बराक ओबामा थे इनके द्वारा पुस्तक लिखी है ड्रीम्स फ्रॉम my father. तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। और 89 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक सलमान रश्दी द्वारा नहीं लिखी गई है? एसएससी ने इसे 2020 में पूछा गया था। क्या Midnight Children, An Era of the Darkness या सेम या the satanic versus? कौन सी पुस्तक है जो सलमान रश्दी द्वारा नहीं लिखी गई है? तो 89 का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, तो जो मिडनाइट चिल्ड्रन है वो इनके द्वारा लिखी गई है, सेम भी इनके द्वारा सलमान रश्दी के द्वारा लिखी गई है, the satanic versus भी इनके द्वारा लिखी गई है, लेकिन इन एरा ऑफ डार्कनेस जो है इनके द्वारा नहीं लिखी गई है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। और यहाँ पर बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर 90 नंबर पर। यहाँ पर 90 नंबर में आपसे कहता है a corner of a foreign field the Indian history of a British sport नामक भारतीय क्रिकेट रमणीय और आपका जिसमें जो है लिखा गया है कि उपाख्यानक्रम इतिहास के लेखक कौन है? एसएससी 2020 में पूछा गया, संजय सिंह है, रोमिला थापर है, विपिन चंद्र है, रामचंद्र गुहा है। तो 90 नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस कौन है इसके? रामचंद्र गुहा। तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 91 नंबर की जो हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से किसने रिवॉल्यूशन 2020 पुस्तक लिखी है? एसएससी 2020, चेतन भगत, रूपा पाई, अरविंद केजरीवाल, देवव्रत पटनायक। तो 91 की जब हम बात करेंगे डियर फ्रेंड, जो रिवॉल्यूशन 2020 बुक है वो चेतन भगत के द्वारा लिखी हुई है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 92 नंबर की बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन रसमंजरी नामक संस्कृत पाठ के रचनाकार हैं? एसएससी 2020 में पूछा गया था कि भारवी, चारुदत्त, काम, कामदक या फिर आपका जो है कामंदक या फिर आपका भानु भानुदत्त। तो 92 का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड, जो रसमंजरी नामक संस्कृत पाठ की रचनाकार हैं वो कौन है? भानुदत्त। तो ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। 93 की जब हम बात करेंगे यहाँ पर, तो अनब्रेकेबल किसकी आत्मकथा है? एसएससी 2020 में पूछा गया था क्या मैरी कॉम की, सानिया मिर्जा की, वसीम अकरम की या क्रिस गेल की। तो 93 का जो आंसर होगा डिफरेंस क्या हो जाएगा, जो मैरी कॉम है इनकी आत्मकथा का नाम है अनब्रेकेबल। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। 94 पर आते हैं डियर फ्रेंड्स, आपका जो है आइडल्स पुस्तक के लेखक या लेखक कौन है? तो एसएससी 2020 में पूछा है, क्या अरुंधति रॉय हैं, विष्णु शर्मा है या सुनील गावस्कर है, आर के नारायण है, आइडल्स पुस्तक जो आपकी पुस्तक है उसके। तो 94 का जो आंसर है डिफरेंट कौन सा आइडल्स के, तो आप बताएंगे यहाँ पर सुनील गावस्कर। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। और 95 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, इन एरा ऑफ डार्कनेस नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो यहाँ पर S S C C H S L 2020 में पूछा गया था कि अनीस सलीम, शशि थरूर, मोमांगदाई या जेरी पिंटो। तो यहाँ पर 95 की जब बात करेंगे डिफरेंट, तो जो इन एरा ऑफ डार्कनेस जो पुस्तक है वो किनके द्वारा लिखी गई है? तो आप बताएंगे शशि थरूर के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 96 पर आते हैं हम यहाँ पर, निम्नलिखित में से the blue umbrella पुस्तक के लेखक कौन है? सी एच एस एल 2020, विक्रम सेठ, सेकुतु मेहता, विक्रम चंद, रस्किन बॉन्ड। तो 96 का जो आंसर डिफरेंस क्या हो जाएगा, the blue umbrella की पुस्तक के लेखक कौन है? तो रस्किन बॉन्ड। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 97 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं हम, तो 97 में बात की गई है पुस्तक Bridgital nation solving technology people problem, यानी Bridgital nation solving technology people problem, तो लेख के लेखक कौन है? सी एच एस एल 2020 पूछा गया क्वेश्चन है, रतन टाटा, नंदन नीलकड़े, नीलेकड़े या नारायण मूर्ति या एस चंद्रशेखरन। तो 97 का जो आंसर होगा आपको क्या होगा कि जो Bridgital nation solving technologies people problem है वो एन चंद्रशेखरन के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही हो जाएगा। और 98 पर जब आते हैं हम यहाँ पर, सत्य के प्रयोग पुस्तक किसके जीवन पर आधारित है? S S C M T S 2019 में पूछा गया था क्या सुभाष चंद्र बोस के जीवन पर, मोहनदास करमचंद गांधी के जीवन पर, जवाहरलाल नेहरू के, लाला लाजपत राय के। तो यहाँ पर 98 की जब बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा कि जो सत्य के प्रयोग है आपका, तो वो है आपके मोहन चंद, मोहनदास करमचंद गांधी के जीवन पर आधारित है सत्य के प्रयोग जो पुस्तक है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल राइट हो जाएगा। और निन्यानवे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, India of my dreams, India of my dream पुस्तक किसके भाषणों और लेखकों का संग्रह है? एस एस सी दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है। महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो 99 नंबर का जो आंसर का डिफरेंस क्या हो जाएगा, इंडिया ऑफ my dreams जो है वो है महात्मा गांधी की पुस्तक। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अब बात करते हैं हंड्रेड नंबर क्वेश्चन की। तो निम्नलिखित पुस्तक प्रमुख नेताओं में से किसने citizen Delhi my life my times पुस्तक लिखी है? सी एच एस एल दो हज़ार बीस में पूछा गया था। शीला दीक्षित, अरुण जेटली, अरविंद केजरीवाल या हर्षवर्धन। तो हंड्रेड नंबर का आंसर क्या होगा? तो शीला दीक्षित हैं, इनके द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? Citizen Delhi my life my times जो है पुस्तक इनके द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। और सो एक सौ एक नंबर क्वेश्चन पर बढ़ने से पहले फिर से आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही हो, क्लास आपको अच्छी लग रही हो तो एक लाइक जरूर करेंगे। आपकी एक लाइक से हमारे अंदर से मोटिवेशन मिलता है आपको लिए इतना सब कुछ कंटेंट लाने के लिए। तो डियर फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, अपने दोस्तों को शेयर करना आप नहीं भूलिएगा। तो डियर फ्रेंड्स, 101 नंबर क्वेश्चन की हम जब बात करेंगे, lone fox dancing my autobiography जो किसकी आत्मकथा है? एसएससी जीडी 2019 में पूछा गया था कि शोभा डे की है, खुशवंत सिंह की है, शरदिंदु बंदोपाध्याय की है, रस्किन बॉन्ड की है। तो 101 का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, और lone fox dancing my autobiography जो है रस्किन बॉन्ड की आत्मकथा है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 102 नंबर की बात करेंगे, रिपब्लिक पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी जीडी 2020 में पूछा गया था कि प्लेटो हैं, इमैनुअल कांट हैं, अरस्तु हैं, सुकरात हैं। तो 102 नंबर की जब बात करेंगे डिफरेंट रिपब्लिक जो पुस्तक है उनके लेखक कौन है? प्लेटो। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। 103 नंबर की बात करते हैं, पुस्तक the India of my dreams के लेखक कौन है? एसएससी जीडी 2019 में पूछा था कि आपका जवाहरलाल नेहरू है, राजेंद्र प्रसाद है, सरदार वल्लभ भाई पटेल है या महात्मा गांधी हैं। तो 103 नंबर का जो आंसर होगा dear friends, the India of my dreams किसकी पुस्तक है? महात्मा गांधी, आपको ये पता ही होगा। तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 104 नंबर की बात करेंगे हम, why I am a Hindu पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी जीडी 2019 में पूछा गया था। अमिश त्रिपाठी, दुर्जोय दत्ता, चेतन भगत या शशि थरूर। तो 104 की जब बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, तो why I am a Hindu जो पुस्तक है वो शशि थरूर के द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। 105 की बात करेंगे, शीर्षक the legend of Lakshmi Prasad पुस्तक के निम्नलिखित में से किस लेखक द्वारा लिखी गई है? एसएससी जीडी 2019 में ये डिस्कस किया गया था। शोभा डे, झुम्पा लाहिड़ी, ट्विंकल खन्ना, अरुंधति रॉय। तो 105 नंबर की बात करेंगे डिफरेंट, तो जो आपकी the legend of Lakshmi Prasad है वो ट्विंकल खन्ना के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 106 की हम बात करेंगे, it's all in the plates planets, it's all in the planets, planets जो है किसके द्वारा लिखी हुई पुस्तक है? तो क्या सी एच एस एल 2019 में पूछा गया था, प्रीति सेनॉय, रविंद्र सिंह, केशव अनिल या दुर्जोय दत्ता के द्वारा। तो 106 नंबर की जब बात करेंगे तो जो प्रीति सेनॉय है इनके द्वारा it's all in the planets जो है पुस्तक लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 107 नंबर पर आते हैं, टू स्टेट्स के लेखक कौन है? एसएससी जीडी 2019 में पूछा गया था, क्या चेतन भगत हैं, रोहित शर्मा हैं, अमित त्रिपाठी हैं या देवदत्त पटनायक हैं? तो 107 नंबर का आंसर जो हो जाएगा, जो टू स्टेट्स है वो चेतन भगत के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 108 नंबर पर आते हैं, बिकमिंग शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी 2019 में पूछा हुआ है जीडी में। मेलानिया ट्रंप, मिशेल ओबामा, तेरस मई या शशि थरूर। तो 108 नंबर की जो हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, तो जो बिकमिंग है आपका वो मिशेल ओबामा के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। और 109 नंबर पर आते हैं हम, किस पूर्व प्रधानमंत्री ने चेंजिंग इंडिया पुस्तक लिखी है? एसएससी जीडी 2019 में पूछा गया था, राजीव गांधी, पीवी नरसिम्हा राव, अटल बिहारी वाजपेयी या मनमोहन सिंह। तो 109 नंबर की जब हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, तो जो आपका चेंजिंग इंडिया पुस्तक लिखी है वो किन के द्वारा लिखी गई है? मनमोहन के द्वारा लिखी गई है, मनमोहन सिंह के। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं हम 110 नंबर क्वेश्चन पर, जिसमें आपसे कहता है निम्नलिखित में से कौन अंग्रेजी के प्रसिद्ध लेखक नहीं है? एसएससी ने 2017 में से पूछा था, क्या चेतन भगत, नामवर सिंह या रस्किन बॉन्ड या अनीता देसाई। तो 110 नंबर का राइट आंसर क्या होगा डिफरेंस यहाँ पर, जो अंग्रेजी के प्रसिद्ध लेखक नहीं है वो है नामवर सिंह, जो है एक तरीके से अंग्रेजी के प्रसिद्ध लेखक नहीं है, तो ऑप्शन नंबर भी है बिल्कुल राइट हो जाएगा आपका। 111 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, I too had a love story, I too had a love story जो पुस्तक किसने लिखी है? एसएससी सीएचएसएल 2017 में पूछा गया था, प्रीति सेनॉय के द्वारा, रविंद्र सिंह के द्वारा, केशव अनिल के द्वारा या दुर्जय दत्ता के द्वारा। तो 111 नंबर की जब हम बात करें डिफरेंट, तो किसके द्वारा लिखी गई है? रविंद्र सिंह के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। 112 नंबर देखते हैं, दो महाकाव्य रघुवंशम और कुमार संभवम किसके द्वारा जो है रचित कृतियां हैं? एसएससी ने इसे 2020 में पूछा था डियर फ्रेंड्स, क्या रामदास के, शिवानंद के, वाल्मीकि के या कालिदास के? तो 112 नंबर की बात करेंगे डियर फ्रेंड, तो जो रघुवंशम है और कुमार संभवम है वो कालिदास के द्वारा रचित दो कृतियां हैं, तो ऑप्शन नंबर सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ 113 नंबर क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, भारतीय सम्राट हर्ष की जीवनी हर्षचरित जो है किसने लिखी है? एसएससी 2020 ने में पूछा था कि वाल्मीकि ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने, बाणभट्ट ने, स्वामी विवेकानंद ने। तो 113 नंबर का जो आंसर होगा, जो हर्षचरित पुस्तक है वो बाणभट्ट के द्वारा लिखी गई है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 114 की बात करेंगे, पुस्तक हुमायूं नामा किसके द्वारा लिखी गई थी? एसएससी 2019 से पूछा गया है कि हुमायूं के, गुलबदन बेगम के, बाबर के या अकबर के। तो जो हुमायूं नामा पुस्तक है डियर फ्रेंड किसके द्वारा लिखी गई है? तो आप बताएं गुलबदन बेगम के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 115 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, बराह मिहिर ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी है? और इस क्वेश्चन को एसएससी ने 2019 में पूछा था कि कुमार संभवम, तो ये तो कालिदास की है, शकुंतला क्या बृहत संहिता या आपका ऋतु संवरा। तो 115 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड, जो बराह मिहिर ने पुस्तक लिखी है वो है आपकी कौन सी? बृहत संहिता, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 116 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर The social contract नामक पुस्तक के लेखक इनमें से कौन है? सी डी एस दो हज़ार सत्रह में पूछे हुए क्वेश्चन है। वाल्टेयर, होब्स, रूसो या लॉक? तो 116 नंबर की बात करें डिफरेंट तो कौन है द सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक के लेखक? और रूसो। तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएंगे। और 117 नंबर पर आते हैं, फ्रीडम इन एग्जाइल के लेखक कौन है? एसएससी 2019 में पूछे हुए क्वेश्चन है। Dalai Lama, Abul Kalam Azad, Nelson Mandela या शशि थरूर। तो 117 नंबर की जो हम बात करेंगे डियर फ्रेंड, तो जो फ्रीडम इन एग्जाइल है वो किसके द्वारा लिखी हुई है? तो आप बताएंगे दलाई लामा के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। 118 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, लाइफ ऑफ पाई नामक जो उपन्यास है उसके लेखक या लेखिका कौन है? एसएससी ने इसे 2020 में पूछा है। क्या किरण देसाई हैं, अन्ना बर्न्स हैं, अरविंद अडिगा हैं या यान मार्टेल हैं? तो 118 नंबर की जो हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, तो जो लाइफ ऑफ पाई पुस्तक है वो किन के द्वारा उपन्यास जो है यान मार्टेल के द्वारा लिखा गया है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 119 नंबर पर क्वेश्चन पर पहुंच चुके हैं। 20वीं सदी के किस प्रख्यात उपन्यासकार और कवि ने पिंजर का लेखन किया? एसएससी 2019 में पूछा है। अमृता प्रीतम, प्रभाकरण जैन, हरिवंश राय बच्चन, भवानी प्रसाद मिश्र। तो 119 नंबर की जब बात करेंगे डियर फ्रेंड, तो 20वीं सदी में जो किस प्रख्यात है जो कवि ने पिंजर का लेखन किया, पिंजर उपन्यास उसका लेखन किया, तो किसने? अमृता प्रीतम ने 20वीं सदी में किया था। तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 120 नंबर पर क्वेश्चन पर पहुंच चुके हैं। इन ए फ्री स्टेट किसके द्वारा लिखी गई है? बी डबल एस सी दो हज़ार अठारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्या विक्रम सेठ के, रस्किन बॉन्ड के, बी एस नायपॉल या खुशवंत सिंह के? तो 120 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड, जो इन ए फ्री स्टेट है वो बी एस नायपॉल के द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ आते हैं हम 121 नंबर क्वेश्चन पर। और फिर से मैं आपसे एक बार कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, और क्लास आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करेंगे। आपके एक लाइक से जो है हमें बहुत ही ज़्यादा अंदर से फीलिंग मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इतना कुछ करने के लिए। तो डियर फ्रेंड वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। पीडीएफ के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहाँ टेलीग्राम का ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उसे आप ज्वाइन कर लेंगे, पीडीएफ वहाँ वहाँ मिल जाएंगे। इतना सब कुछ मैं आपके लिए बोल रहा हूँ, इतना आप जो है कर सकते हैं, मुझे पूरी उम्मीद आप पर है। तो चलिए 121 नंबर क्वेश्चन को हम देखते हैं। प्लेइंग it my वे पुस्तक नामक के लेखक कौन है? एसएससी ने 2017 में से पूछा था कि बोरिया मजूमदार, इंदु आनंद, मैरी कॉम या फिर यशवंत सिन्हा। तो 121 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, जो बोरिया मजूमदार है आपका प्लेइंग it my वे जो है इनके द्वारा पुस्तक के सह लेखक हैं। एक तरह ये लेखक नहीं है, सह लेखक। तो यहाँ पर जो है सह लेखक की बात की है डियर फ्रेंड, तो कौन हो जाएंगे? बोरिया मजूमदार। ये मत सोचना कि लेखक हैं, सह लेखक की बात की गई है, इन्होंने उसमें मदद की है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा।
122 नंबर की बात करेंगे, आतिश से चिनार, जिसे हम बोलेंगे फ्लेम्स ऑफ चिनार, निम्नलिखित में से किस राजनेता की आत्मकथा है? एसएससी ने 2019 में से पूछा, एपीजे अब्दुल कलाम, बेनजीर भुट्टो, शेख मोहम्मद अब्दुल्ला या एम हिदायत या हिदायतुल्ला। तो 122 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर कि जो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला हैं इनकी आत्मकथा का नाम क्या है कि फ्लेम्स ऑफ चिनार या आतिश चिनार। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। 123 नंबर की बात करेंगे हम, नंबर्स do लाई नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी ने 2017 में से पूछा, क्या अलिन मेनन है, आकाश चोपड़ा है, यान चौपल है, कुरान बासु है। तो 123 नंबर की जब हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो जो ईयान चौपल हैं आपके, सॉरी जो ईयान चौपल नहीं, यहाँ पर आकाश चोपड़ा जो है यहाँ पर उनके द्वारा जो पुस्तक ली गई है नंबर्स do लाई, तो ऑप्शन नंबर भी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ 124 नंबर क्वेश्चन हम देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन ए पैसेज टू इंग्लैंड पुस्तक का लेखक हैं? एसएससी 2019 में पूछे हुए क्वेश्चन है, बी एस नायपाल, खुशवंत सिंह, सलमान रश्दी या नीरज सी चौधरी। तो 124 नंबर की हम बात करेंगे dear friends, a passage to England है वो नीरज सी चौधरी के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 125 नंबर की बात करें हम, किस सुप्रसिद्ध व्यक्ति ने एन अनसुटेबल बॉय नामक पुस्तक लिखी है? आरआरबी 2018 में पूछा गया था। शत्रुघ्न सिन्हा, शाहरुख खान, करण जौहर या खुशवंत सिंह। तो 125 नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, जो एन अनसुटेबल जो बॉय है पुस्तक है वो करण जौहर के द्वारा लिखी गई है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 126 की जब हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक सलमान रश्दी द्वारा नहीं लिखी गई है? तो एसएससी ने इसे 2020 में पूछा था। The Satanic Verses, An Era of Darkness, Midnight Children, a Shame. तो डिफरेंस 126 नंबर की बात करेंगे तो इन एरा और डार्कनेस जो पुस्तक है वो सलमान रश्दी द्वारा नहीं लिखी गई है, और ये क्वेश्चन मैं आपको बता दूं रिपीट हो गया है, तो ऑप्शन नंबर बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिर्फ ऑप्शन इधर उधर किए हैं लेकिन क्वेश्चन रिपीट हुआ है। 127 नंबर क्वेश्चन पर पहुंच चुके हैं। Better India a better world नामक पुस्तक के लेखक हैं आपके कौन है? एसएससी 2020 में पूछा गया था। एन आर नारायण मूर्ति हैं, रतन टाटा हैं या गुरुचरण दास हैं या शशि थरूर हैं। तो 127 नंबर की बात करेंगे डियर फ्रेंड्स यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? Better India a better world नामक पुस्तक है तो एन आर नारायण मूर्ति के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 128 नंबर पर आते हैं, भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी थी? क्या Wings of Fire, Discovery of India, My Experience with Truth या माई ट्रुथ। तो यहाँ पर 128 नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस क्या होगा, जो माई ट्रुथ है वो इनकी इंदिरा गांधी के द्वारा लिखी हुई है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। एक सौ उनतीस क्वेश्चन पर आते हैं हम, केरला गॉड्स ऑफ वन कंट्री पुस्तक के लेखक निम्न में से कौन है? एसएससी ने 2020 में पूछा था, सुधा मूर्ति, बालाजी शिवशंकर पिल्ले, जीत थायल या शशि थरूर। तो एक सौ उनतीस नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस क्या हो जाएगा यहाँ पर, जो शशि थरूर हैं इनके द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है?
केरला गॉड्स ओन कंट्री। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। 130 नंबर पर क्वेश्चन पर आ चुके हैं। The tales of Beedle the Bard नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी ने 2020 में पूछा है। जे के रोलिंग, लुइस कैरोल या फिर हम बात करेंगे यहाँ पर रोनाल्ड डाहिली या ई बी वाइट। तो 130 नंबर का जो आंसर डिफरेंस क्या होगा, जे के रोलिंग के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? The tales of Beedle the Bard. और ये भी क्वेश्चन आपका रिपीट हुआ है, देख सकते हैं आप, रिपीटेड क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं एग्जाम में। तो 130 का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। और यहाँ पर आते हैं 131 नंबर क्वेश्चन पर हम आ चुके हैं। वेटिंग फॉर ए वीजा नामक पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? एसएससी 2020। क्या सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, महात्मा गांधी हैं, B R B R Rao Ambedkar हैं या फिर आपके जो है जवाहरलाल नेहरू हैं? तो 131 नंबर की बात करेंगे डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? जो भीमराव अंबेडकर जी हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, उन्होंने इस पुस्तक को लिखा है जिसका नाम है वेटिंग फॉर ए वीजा। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। और 132 नंबर पर आ चुके हैं। निम्नलिखित में से कौन द टेस्टामेंट्स नामक पुस्तक के लेखक हैं? एसएससी 2020 में पूछा गया था। Margaret Atwood, Andrew Sean Greer, Jokha Alharthi या अन्ना बंथ। तो 132 का जो आंसर होगा डिफरेंट जो टेस्टामेंट्स पुस्तक है उसके लेखक है मार्गरेट एटवुड। कौन? Margaret Atwood. तो 133 नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ पर, the best thing about you is you शीर्षक जो पुस्तक है किसने लिखी है? एसएससी 2020 में पूछा गया है। फिर से रिपीट करूंगा, the best thing about you is you के लेखक कौन है? क्या अनुपम खेर, अन्नू कपूर, अनिल कपूर, अमिताभ बच्चन। तो 133 नंबर की बात करेंगे डिफरेंट यहाँ पर, तो कौन है? अनुपम खेर, अनुपर सॉरी अनुपम खेर के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ हो जाएगा सही। 134 पर आते हैं, दी एंड ऑफ इमेजिनेशन नामक जो पुस्तक है उनके लेखक कौन है? एसएससी 2020 में पूछा गया है। झुम्पा लाहिड़ी, सुधा मूर्ति, अरुंधति रॉय या किरण देसाई। तो 134 नंबर की बात करेंगे डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर, तो द एंड ऑफ इमेजिनेशन जो पुस्तक है वो अरुंधति रॉय के द्वारा लिखी गई है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। और 135 नंबर क्वेश्चन पर पहुंच चुके हैं। निम्नलिखित में से कौन सी ऑफ पॉपीज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी 2020 में पूछा गया था। अमिताभ घोष, सलमान रश्दी, रोहिंटन मिस्त्री या विक्रम चंद्रा। <clears throat> तो 135 नंबर का जो आंसर होगा, जिस पुस्तक का नाम है सी ऑफ पॉपीज, वो अमिताभ घोष के द्वारा लिखी गई डिफरेंस। तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ 136 नंबर पर हम पहुंचेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक मुंशी प्रेमचंद ने लिखी है? क्या गीतांजलि लिखी है, गोरा लिखी है, निर्मला या चौखेर वाली? तो यहाँ पर 136 नंबर का जो आंसर है डियर फ्रेंड, जो मुंशी प्रेमचंद के द्वारा पुस्तक लिखी गई है उसका नाम है निर्मला। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। और बात करेंगे एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक राजेंद्र प्रसाद द्वारा लिखी गई है? एसएससी 2020 में पूछा गया है। द डिस्कवरी ऑफ इंडिया या एन ऑटोबायोग्राफी टुवार्ड्स फ्रीडम या इंडिया डिवाइडेड या आपको बोलेंगे glimpses of world history freedom. तो यहाँ पर कौन सी पुस्तक है जो राजेंद्र प्रसाद द्वारा लिखी गई है? चार ऑप्शन मैंने दिए हैं, आप जो आंसर लगा लिया होगा आपने, तो मैं एक सौ सैंतीस नंबर का जो आंसर आपको बताने जा रहा हूँ तो वो है इंडिया डिवाइडेड। इंडिया डिवाइडेड जो पुस्तक है किनके द्वारा? राजेंद्र प्रसाद के द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। एक सौ अड़तीस नंबर पर आ चुके हैं, an essay on the principle of population नामक अपनी पुस्तक में जनसंख्या वृद्धि के सिद्धांत देने का श्रेय निम्नलिखित में से किसे दिया जाता है? एसएससी 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। किसको ये श्रेय दिया जाता है? श्रेय की बात करेंगे क्या फ्रेडरिक एंगेल्स को, कार्ल मार्क्स को, थॉमस रॉबर्ट माल्थस को या एडम स्मिथ को? तो यहाँ पर जो आंसर होगा डिफरेंस क्या हो जाएगा यहाँ पर, जो थॉमस रॉबर्ट माल्थस है इनको ये श्रेय दिया जाता है। एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे हम, मालविकाग्निमित्रम जो लेखक हैं, पुस्तक है उसके लेखक कौन हैं? एसएससी 2019 में इस क्वेश्चन को पूछा गया है, क्या कौटिल्य हैं, कालिदास हैं, व्यास हैं या बाणभट्ट हैं? तो एक सौ उनतालीस नंबर की जब बात करेंगे डियर फ्रेंड्स तो कौन है इसके? मालविकाग्निमित्रम के कालिदास। तो बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 140 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं डियर फ्रेंड्स, 2017 में प्रकाशित पुस्तक भाई I am a Hindu के लेखक कौन है? फिर से ये क्वेश्चन रिपीट हो गया डियर फ्रेंड्स, आरआरबी ग्रुप जो है डी जो है आरआरबी दो हज़ार अठारह में पूछा गया है। तो कौन है? शशि थरूर। ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन पीछे कराया है। तो आपको जो भाई I am a Hindu वहाँ पर हिंदी में दिया था या इंग्लिश में लिखा है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, शशि थरूर। एक सौ इकतालीस की बात करेंगे, निम्न में से किसने सर्वप्रथम भगवत गीता को अंग्रेजी में अनुवादित किया? एसएससी 2020, Alexander Cunningham, William Jones, James Prinsep या चार्ल्स विल्किंस। तो यहाँ पर 141 नंबर का जो आंसर होगा, जो चार्ल्स विल्किंस थे इनके द्वारा महाभारत को जो है, सॉरी भगवत गीता को जो है अंग्रेजी में इन्होंने अनुवादित किया। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। 142 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, द गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? एसएससी 2020 में पूछा गया, क्या जवाहरलाल नेहरू, सरोजनी नायडू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या जेड ए भुट्टो। तो 142 नंबर की जब हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स यहाँ पर, तो क्या आंसर सही हो जाएगा? जो सरोजनी नायडू हैं आपके, उनके द्वारा जो पुस्तक लिखी है द गोल्डन थ्रेशोल्ड. तो डियर फ्रेंड्स बी ऑप्शन यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। और 143 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, हजार चौरासी की माँ पुस्तक के लेखक कौन है? एसएससी 2020 में पूछा गया है। रीता कोठारी, सुगाता कुमारी या कृष्णा सोबती या महाश्वेता देवी। तो 143 नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड, तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? जो महाश्वेता देवी है इनके द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है उसका नाम है हजार चौरासी की माँ। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। 144 नंबर की बात करेंगे हम, निम्नलिखित में से कौन सी किताब आर के नारायण द्वारा नहीं लिखी गई है? एसएससी 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। The guide, jungle book, Swami and friends या मालगुडी डेज।
जो आर के नारायण द्वारा नहीं लिखी गई है? तो डियर फ्रेंड्स कौन सी? द गाइड जो है इनके द्वारा लिखी गई है। स्वामी फ्रेंड एंड फ्रेंड्स ये भी लिखी गई है। मालगुडी डेज ये भी लिखी गई है। लेकिन जो जंगल बुक है वो आर के नारायण के द्वारा नहीं लिखी गई है। तो आंसर नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। 145 क्वेश्चन नंबर पर पहुँच चुके हैं हम, जिस जो कि क्लास का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। निम्न में से किसने तबकात नासरी नामक पुस्तक लिखी है? एसएससी 2020 में पूछा है। मिनहास उस सिराज ने, अलबरूनी ने, जियाउद्दीन बर्नी ने या अमीर खुसरो ने? तो 145 की जब बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, जो तबकात नासरी पुस्तक है वो किसने लिखी है? मिनहास उस सिराज के द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। और क्लास के लास्ट क्वेश्चन और चैप्टर का भी लास्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन से इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज नामक पुस्तक की लेखिका हैं? एसएससी 2020 में पूछा गया था कि अरुंधति रॉय हैं, अनीता नारायण नायर हैं, यहाँ पर आपका सुधा मूर्ति हैं, झुम्पा लाहिड़ी हैं। तो एक सौ छियालीस नंबर का जो आंसर है डियर फ्रेंड्स, जो इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज हैं आपकी, उनकी लेखक कौन है? झुम्पा लाहिड़ी। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही होगा। क्लास आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करेंगे डियर फ्रेंड्स, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। और आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। पहले ग्रुप ज्वाइन करेंगे, वहाँ पीडीएफ आपको मिल जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, और उस चैप्टर का मैं आपको नाम डिस्कस कराऊंगा, भारत के प्रमुख परिवहन के साधन। छोटी सी क्लास रहेगी डियर फ्रेंड्स, लेकिन इंपॉर्टेंट क्लास रहेगी। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तो जय हिंद, जय भारत।